दोपहर के करीबन 11 बजे तहसील घुवारा से ग्राम स्वारा के ग्रामिनों ने 10 किलो मीटर पैदल ध्वजात रंगा यात्रा निकाली और नर्सिंग भगवान को ध्वजा चड़ाया ग्राम के सैकडों की तादाद में लोगों ने सुभह से स्थानिय देवी माता मंदर से ध्वजात रंगा उठाया और समुचे ग्राम में प्रभात फेरी और संगीत मई रामधुन से ग्राम धर्म में रहा आपको बता दे ये कारिक्रम ग्राम स्वारा के ग्रामिनों द्वारा रखा गया था सांथी समुचे शेत्र से श्रधालू शामिल हुए थे ग्राम में प्रभात फेरी के बाद 10 किलो मीटर की पैदल यात्रा की गई साथ ही समूचे गाव में जगय जगय इस यातरा का स्वागत किया गया जब ये यातरा गाव स्वारा से निकली तो नगर की महिलाएं अपने सिर पर भवे कलश रखकर इस यातरा के साथ चलती रही वही स्वारा निवासी अड्वोकेट द्वारका सिंग चंदेल ने सभी यातरा में शामिल शद्धालूओं को स्वल पहार कराया सभी यातरा में शामिल सभी गडमाने नागरिकों का स्वाल श्रीफल से सम्मान किया हम बुंदेल खंडिक में अमन चैन खास तोर से किसानों के लिए कोई बिद्दा नाया आए ऐसी मनो कामना लेकर के भगवान नर सिंग के गुर्जन घाट पर उनके मंदर में जंदा चड़ाएंगे बीच में कोटोरा ग्राम में राजा राम जान की मंदर है उसमें भी जंदा चड़ाएंगे सभी ग्राम बासी उसके बाद बजरंग बली का मंदर है कोटोरा ग्राम में उहां भी जंदा चड़ाएंगे और साथ में आगे मुनि साबरत नाथ का इस्थान जो बन रहा है उनके चड़ों में भी हम सभी ग्राम बासी नमन करेंगे और चाहेंगे या हमारे छेत्र में और बुंदेल खंड के किसानों को इसी प्रकार की आफदा ना आने पाए और इसमें हम लोगों को सनातन से सहारा नरसिंग भगवान देती आए हैं यही मनुकामला लेकर हम लोग सभी नरसिंग भगवान के चड़ों में जा रहे हैं आपके गाओं स्वारी के लोग वाग है या और जगे के भी लोग सामे लुग है अगल वगल के कोटोरा धरमपोरा सवह वारा सवारा पनिया सेवार बारों कच्रा सभी किरामों के लोगों ने इसमें बढ़ चड़ के हिस्टा लिए हैं उन सभी का तारी करम है हमारा केबल का नहीं है पूरे चेत्र का कारिक्रम है और मनत हम सब लोग रखेंगे और निस्टित बिस्वास है कि नर्सिंग भगवान हमाई इस बुंदिल खंड में कोई आप लगभागे रैली की दूरी कितनी तै करेंगे आप लोग हम लोग हां से 10 किलो मीटर के आसपास है जी 10 किलो मी